नमस्कार, आइए गणितीय विवेचन के अब हम चलते हैं भाग दो में। भाग एक में क्या पढ़ा, भाग दो में क्या पढ़ेंगे, आइए देखते हैं। भाग एक में हम सबने कथन क्या होता है, स्टेटमेंट, गणितीय कथन के बारे में, किस वाक्य को हम गणितीय कथन कहेंगे, किसे नहीं कहेंगे, इस बात को जाना था। इसके बाद साथ साथ ही उस कथन को नकारना, कथन का नेगेशन कैसे करें, ये हमने सीखा था। इस भाग में हम जानेंगे मिश्र कथन अर्थात संयुक्त कथन, दो कथनों को मिला करके अर्थात कंपाउंड स्टेटमेंट के बारे में हम इसमें जानेंगे। और इसमें जब दो वाक्यों का कंपाउंड स्टेटमेंट बनाना है, मिश्र कथन बनाना है, तो कुछ विशेष शब्द और वाक्यांश काम में लेंगे, जिसे हम स्पेशल वर्ड्स या फ्रेजेस भी कहते हैं, जिनके माध्यम से दो कथनों को मिलाकर हम एक मिश्र कथन बनाएंगे। तो आइए चलते हैं आगे। एक वाक्य गणित के अनुसार कथन कहलाता है जब वह सत्य है या असत्य है। अगर वह सत्य या असत्य कुछ भी कहने की स्थिति में नहीं हो या दोनों ही कहने की स्थिति में हो, तो वह वाक्य कभी भी गणितीय कथन नहीं कहलाएगा। इसी प्रकार हमने पहले भाग में और देखा था कि यदि कोई भी विस्मय बोधक हो, कोई आदेश हो, कोई प्रश्न हो, या ऐसा कोई वाक्य हो जिसमें एक अनिश्चित समय हो, जैसे आज लिखा हो, कल लिखा हो, या बीता हुआ कल लिखा हो, या यहां से दूरी कितनी है या वहां से दूरी कितनी है, ऐसा कोई भी शब्द अगर उस वाक्य में है तो वह भी गणितीय कथन नहीं कहलाएगा। इसके बाद हमने उस पिछले भाग में देखा था निषेधन के बारे में। तो निषेधन किसी भी वाक्य का यानी नकारना या नेगेशन अगर हम करते हैं तो तीन प्रकार से कर सकते हैं। एक तो हम लिखेंगे यह वस्तु स्थिति नहीं है, या यह असत्य है, और या फिर सीधा सीधा नहीं का प्रयोग भी कुछ वाक्यों में कर सकते हैं, और इस तरह से हम उसका निषेधन करते हैं। अब हम आते हैं आगे, आइए मिश्र कथन यानी संयुक्त कथन।
जब हम संयुक्त कथन की बात करते हैं तो इसमें ऐसे गणितीय कथन जो हमारी कसौटी पर खरे उतरे हों, यानी जिन्हें हम वास्तव में गणितीय कथन कहते हैं, उन कथनों को चाहे एक हो, दो हो या इससे अधिक हो, उनको और से या फिर या से संयोजक ऐसे शब्दों को मिला करके और जब हम बड़ा कथन बनाते हैं उसे हम कंपाउंड स्टेटमेंट या मिश्र कथन कहते हैं। जैसे बल्ब या बिजली के तार में कुछ खराबी है। अब ये ध्यान देने की बात है कि बल्ब के तार में कुछ खराबी है या बिजली के तार में कुछ खराबी है। खराबी कहाँ है? दो जगह हो सकती है, यानी दो कथन हैं गणित के। तो पहला कथन हुआ कि बल्ब में कुछ खराबी है, दूसरा कथन हो गया बिजली के तार में कुछ खराबी है। ये दोनों कथन एक संयोजक से मिले हुए हैं और वो संयोजक है या। या शब्द के द्वारा ये दोनों कथन जोड़े गए हैं, इसलिए इसको हम कंपाउंड स्टेटमेंट या मिश्र कथन कहते हैं। एक और कथन देखते हैं। सात एक विषम संख्या है और सात एक अभाज्य संख्या है। इन दोनों को अगर हमें मिश्र कथन बनाना है तो हम कैसे बना सकते हैं और और के द्वारा बनाना है हमें मालूम है। तो हम क्या बनाएंगे? सात विषम और अभाज्य दोनों ही प्रकार की संख्या है। दो गणितीय कथनों को पिछले वाक्य में हमने या से जोड़ा, इस वाले को और से जोड़ा, तो एक मिश्र कथन किसे कहेंगे? जो दो या दो से अधिक कथनों द्वारा बना हो और इस स्थिति में जो एक कथन होगा उसे हम घटक कथन कहते हैं। अर्थात इस पूरे कथन में सात विषम और अभाज्य दोनों ही प्रकार की संख्या है। इसमें दो घटक कथन हैं, एक सात एक विषम संख्या है और दूसरा सात एक अभाज्य संख्या है। आइए आगे और देखते हैं। निम्नलिखित मिश्र कथन के घटक कथन हमें पता करने हैं कि ऐसे कौन से दो घटक कथन हैं जिनसे ये बने हुए हैं। आकाश नीला है और घास हरी है, हमें पता है, बहुत सीधा सीधा दिखाई दे रहा है। पहला घटक कथन हो गया आकाश नीला है, दूसरा घटक कथन हो गया घास हरी है, दोनों और संयोजक शब्द से जुड़े हुए हैं। वर्षा हो रही है और ठंडक है, दो कथन और से जुड़ रहे हैं। सभी परिमेय संख्याएं वास्तविक संख्याएं होती हैं और सभी वास्तविक संख्याएं सम्मिश्र संख्याएं होती हैं। फिर से ध्यान देने की जरूरत यह है कि सभी परिमेय संख्याएं वास्तविक संख्याएं होती हैं। यहां तक तो हमारी समझ में आता है, हमें लगता है कि बिल्कुल है कि जितनी भी परिमेय संख्याएं वो सब वास्तविक संख्याएं होती हैं। लेकिन दूसरा जो वाक्य लिख रहा है कि सभी वास्तविक संख्याएं सम्मिश्र संख्याएं भी होती हैं, क्या ये सत्य है या असत्य, इसके फेरे में नहीं पड़ना। हमें क्या देखना है कि वह या तो सत्य होना चाहिए या फिर कथन असत्य होना चाहिए। यहां पर यह इसके प्रमाणिकता को पूरी तरह पालन कर रहा है। अतः यहां दो कथन हो गए, पहला सभी परिमेय संख्याएं वास्तविक संख्याएं होती हैं और दूसरा हो गया कि सभी वास्तविक संख्याएं सम्मिश्र संख्याएं होती हैं। इन दोनों कथनों को और से जोड़ा गया है। जीरो एक धन संख्या है या एक ऋण संख्या है। फिर से दो वाक्य, जीरो धन संख्या है या जीरो एक ऋण संख्या है। या शब्द से इनको जोड़ा जा रहा है। तो हमारा इस गणितीय विवेचन में मुख्य रूप से घटक कथन, उस घटक कथन के आधार पर वह सत्य है या असत्य यह जानना, फिर सत्य और असत्य जान करके इनको किसी संयोजक से, चाहे वो और हो या या हो या कुछ और हो, उनसे जोड़ करके एक मिश्र कथन बनाना, यही इसमें एक मुख्य था। आइए आगे देखते हैं। विशेष शब्द या वाक्यांश। अब हम ये देखेंगे कि अगर मैंने और के द्वारा या या के द्वारा कोई गणितीय कथन बनाया तो पूरा गणितीय कथन अब सत्य होगा या असत्य होगा। इनके द्वारा कथन बनाना तो आ गया, लेकिन वह सत्य होगा पूरा या असत्य होगा, यह अब आगे देखते हैं कि गणितीय कथन में जो संयोजक शब्द है इनका बड़ा महत्व है। हम पहले बात करते हैं और की। किसी बिंदु का एक स्थान होता है और उसकी स्थिति निर्धारित की जा सकती है। ये दो घटक कथनों से बना है। पहला घटक कथन है कि किसी बिंदु का एक स्थान होता है और दूसरा है उसकी स्थिति निर्धारित की जा सकती है। अगर ध्यान से देखें तो ये दोनों कथन सत्य हैं, क्योंकि कोई भी बिंदु एक स्थान पर ही होता है और वह उसकी स्थिति को निर्धारित करता है। दोनों कथन सत्य हैं। एक और वाक्य देखते हैं, आइए।
संख्या बयालीस पांच और छह और सात से भाज्य है। अब पांच, छह और सात से भाज्य है बयालीस। ध्यान से देखना क्या है, तीन कथन बनेंगे। पहला, बयालीस संख्या पांच से भाज्य है, बयालीस संख्या छह से भाज्य है और बयालीस संख्या सात से भाज्य है। तीन घटक कथनों को मिलाकर के यह मिश्र कथन बना है। लेकिन ध्यान कहां देना है, क्या बयालीस पांच से भाज्य हो सकती है क्या? बिल्कुल नहीं हो सकती, इसलिए यह हो गया हमारा असत्य कथन। बयालीस छह और सात से तो होती है, इसलिए ये दोनों कथन हमारे हो गए सत्य कथन। पिछले वाक्य में दोनों सत्य थे, इस वाले में एक असत्य है, दो सत्य हैं। तो ये गणितीय कथन पूरा सत्य होगा या असत्य होगा, आइए इसको देखते हैं। हमें निम्नलिखित नियम प्राप्त होता है। क्या हमने देखा कि इसमें एक असत्य है और दो सत्य हैं, लेकिन इस पूरे कथन को क्या कहेंगे, तो इसके कुछ नियम हैं। पहला, संयोजक और के प्रयोग, जो पिछला वाक्य था, द्वारा बना मिश्र कथन सत्य होगा कब? यदि उसके सभी घटक कथन सत्य हो। यानी किसी भी और संयोजक से मिलकर के कोई गणितीय कथन बना है तो वहां और को अगर हम अंग्रेजी में देखें तो एंड, या और का मतलब या नहीं है, तो एंड का मतलब अगर दोनों घटक कथन सत्य हैं तभी वह मिश्र कथन सत्य होगा। यदि कोई एक भी कथन असत्य हुआ और संयोजक के समय, तो वह गणितीय कथन यानी मिश्र कथन असत्य हो जाएगा। संयोजक और के प्रयोग द्वारा बना मिश्र कथन असत्य होगा यदि इसका एक भी घटक कथन असत्य है। तो और में क्या ध्यान आया? और यानी अंग्रेजी में एंड, जी हां, दोनों घटक कथन सत्य होंगे तो मिश्र कथन सत्य होगा, और अगर दोनों असत्य हों या कोई एक भी असत्य होगा तो वह मिश्र कथन असत्य होगा। आइए इसके बाद या वाला देखते हैं। अल्कोहल और पानी के मिश्रण को रासायनिक विधियों द्वारा अलग किया जा सकता है। इस कथन को शब्द और हमें दिख रहा है, अब यहां एक और विशेष बात, और यहां भी आया है और पिछले वाक्य में भी था, लेकिन यहां और संयोजक के रूप में नहीं है। क्यों नहीं है? आप ध्यान से देखो तो अल्कोहल और पानी का मिश्रण, यहां ये दो वाक्य नहीं है, दो घटक कथन नहीं है, इसलिए और शब्द का मतलब सीधा सीधा नहीं जानना कि किसी भी कथन में अगर और लिख रहा है तो वो संयोजक ही होगा, ऐसा जरूरी नहीं है। इस कथन को शब्द और से प्रयुक्त मिश्र कथन नहीं माना जा सकता। क्यों? क्योंकि यहां पर और दो वस्तुओं अल्कोहल और पानी का उल्लेख कर रहा है। इसका निष्कर्ष क्या निकलता है कि यह नहीं समझना चाहिए कि शब्द और से प्रयुक्त वाक्य हमेशा मिश्र कथन ही होगा। तो यहां हमें विशेष सावधानी भी रखनी है। एक उदाहरण और देखते हैं। एक या संयोजक। अब या संयोजक को अगर हम ध्यान से देखें तो एक उदाहरण से समझ में आता है, किसी रेस्टोरेंट में, आहार गृह में एक थाली के साथ आइसक्रीम या गुलाब जामुन उपलब्ध की जाती है। इसका सीधा-सीधा अर्थ है, थाली के साथ आइसक्रीम ले सकते हैं या फिर गुलाब जामुन ले सकते हैं, दोनों नहीं मिलेंगे। जिसे आइसक्रीम चाहिए वो आइसक्रीम ले, गुलाब जामुन नहीं मिलेगा, और जिसे गुलाब जामुन चाहिए वो गुलाब जामुन ले। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि वो दोनों ही ले ले। इसका मतलब क्या है, यहां पर जो या शब्द आया है, ये या दोनों के लिए नहीं है, दोनों में से कोई एक पसंद करना है, इसलिए इसको कहते हैं अपवर्जित या। अपवर्जित कब? जब व्यक्ति के पास आइसक्रीम और गुलाब जामुन दो नहीं ले सकते, दोनों में से कोई एक चूज करना हो, एक चुनना हो, तो वह या कहलाता है अपवर्जित या। आगे देखते हैं, एक विद्यार्थी जिसने जीव विज्ञान या रसायन विज्ञान विषयों का चयन किया है, वह सूक्ष्म जीव विज्ञान के स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए आवेदन कर सकता है। वो पीजी करना चाहता है, एमए करना चाहता है, स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम में भाग लेना चाहता है। तो इसके लिए एक शर्त रखी, क्या? कि या तो उसने जीव विज्ञान से किया हो या फिर उसने रसायन विज्ञान से किया हो।
यहां अगर ध्यान से देखें तो जीव विज्ञान वाले को स्नातकोत्तर में भाग में ले सकता है, रसायन वाला भी ले सकता है, और जिसने दोनों में किया है वो वो भी ले सकता है। यानी यहां पर इस या में यह शर्त नहीं है कि अगर जीव विज्ञान लिया है तो रसायन विज्ञान नहीं लेना चाहिए, या रसायन विज्ञान है तो जीव विज्ञान नहीं होना चाहिए। यहां एक भी हो सकता है, दूसरा भी हो सकता है, या दोनों भी हो सकते हैं। तो ऐसा या हमारा कहलाता है अंतर्विष्ट या। तो ये दो प्रकार के या, अंतर्विष्ट या हमारे लिए विशेष महत्वपूर्ण है। इस पर हम कुछ और उदाहरण देखते हैं। आइए, निम्नलिखित प्रत्येक कथन में ज्ञात कीजिए क्या अंतर्विष्ट है या अपवर्जित है, किसका प्रयोग किया गया है। अपना उत्तर कारण सहित बताइए। देखते हैं, किसी देश में प्रवेश करने के लिए आपको पासपोर्ट चाहिए या मतदाता पहचान पत्र की आवश्यकता है। पासपोर्ट दिखा दो, आप जा सकते हो, या आपके पास मतदाता पहचान पत्र है, आप दिखा दो, जा सकते हैं। क्या दोनों हैं तो नहीं जा सकते क्या? बिल्कुल जा सकते हैं। दोनों हैं लेकिन दिखाना तो दोनों में से एक ही है, तो एक भी हो सकता है, दूसरा भी हो सकता है, दोनों भी हो सकते हैं। इसलिए ये कहलाया अंतर्विष्ट या। आगे देखते हैं, अवकाश या रविवार के दिन विद्यालय बंद रहता है। कोई ना कोई छुट्टी का दिन आ गया, उस छुट्टी वाले दिन विद्यालय बंद होगा। रविवार है उस दिन विद्यालय बंद होगा। अब मान लो कोई अवकाश का दिन, कोई त्योहार रविवार के दिन ही आ गया तो बंद होगा। यहां पर ऐसा नहीं है कि जी अगर अवकाश के दिन बंद हो गया तो रविवार को स्कूल खुल जाएगा, या रविवार को स्कूल बंद रहा था इसलिए अब अवकाश के दिन खुलेगा, ऐसा नहीं होता। यहां पर भी अगर हम देखें तो जो या है वो हो गया हमारा अंतर्विष्ट या। तीसरा उदाहरण देखते हैं, दो रेखाएं एक दूसरे को एक बिंदु पर काटती हैं या समांतर होती हैं। यहां अगर आप ध्यान करें तो दो रेखाएं, ये दो रेखाएं एक दूसरे को काट रही हैं। ऐसा भी हो सकता है कि ये दो रेखाएं समानांतर हों, अब इन दोनों रेखाओं में से हम देखें, या तो वो काटेगी एक बिंदु पर या फिर समांतर होगी। ऐसा नहीं हो सकता है कि वो एक बिंदु पर भी काटे और समांतर भी हो जाए, दोनों नहीं हो सकते। एक है तो दूसरा नहीं होगा, दूसरा है तो पहला नहीं होगा। इसलिए यहां जो या का प्रयोग किया गया है, ये या हो गया हमारा अपवर्जित या। चौथा उदाहरण देखते हैं। तृतीय भाषा के रूप में कोई विद्यार्थी या तो फ्रेंच ले सकता है या संस्कृत भाषा ले सकता है। हम सबको पता है गणित और इंग्लिश के अलावा हमें एक हिंदी और अंग्रेजी के अलावा हमें एक और भाषा लेने का हमें रहता है जिसको हम तृतीय भाषा कहते हैं। कहीं पर कोई भाषा फ्रेंच है, कहीं जर्मनी है, कहीं संस्कृत है या कुछ और हो सकता है। ऐसा नहीं हो सकता कि तृतीय भाषा में आप फ्रेंच और संस्कृत दोनों ही ले लो, ये नहीं हो सकता। तो तृतीय भाषा यानी दो भाषा तो जरूरी है, उनके साथ तीसरी भाषा को चुनना। तो यहां पर भी जो या शब्द आया है वो इन दो में से कोई एक चुन पाओगे, अगर एक को चुन लिया तो दूसरा नहीं चुन सकते। इसलिए यहां का या हो गया हमारा अपवर्जित या। आइए कुछ और आगे देखते हैं। अंतर्विष्ट या प्रयुक्त मिश्र कथन सत्य कब होता है और असत्य कब होगा। अब अंतर्विष्ट में हमें पता है एक हो, दो हो या दोनों हो, सब जायज है। इसका मतलब क्या है, यदि उसका एक घटक कथन भी सत्य होगा तो इसका मतलब उसके दोनों घटक कथन भी सत्य हो या ना हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। केवल एक घटक कथन भी सत्य है तो वह मिश्र कथन सत्य हो जाएगा। कब? जबकि अंतर्विष्ट या है। तो अंतर्विष्ट या प्रयुक्त मिश्र कथन असत्य कब होगा? जब उसके दोनों ही असत्य हों। अगर उसके दोनों ही मिश्र, अब जो घटक कथन है असत्य होंगे तभी मिश्र कथन असत्य होगा। अगर उन दो में से कोई एक कथन भी सत्य है तो ऐसा मिश्र कथन जिसमें अंतर्विष्ट या है वह मिश्र कथन सत्य होगा। तो हमारा काम क्या है? यह पहचानना कि वो अंतर्विष्ट या प्रयोग हो रहा है या नहीं। तो अगर अंतर्विष्ट है तो एक कथन सत्य है तो पूरा कथन सत्य हो जाएगा, चाहे दूसरे वाला सत्य हो या नहीं हो। दो रेखाएं एक दूसरे को एक बिंदु पर काटती हैं या वे समांतर हैं। इसके घटक कथन निम्नलिखित हैं। हमने क्या देखा था कि दो रेखाएं एक दूसरे को एक बिंदु पर काटती हैं या वे दो रेखाएं समानांतर हैं। यहां विशेष बात कि यदि P सत्य है तो Q असत्य होगा ही, और यदि P असत्य है तो Q सत्य होगा ही।
यहां पर उसके लिए चॉइस नहीं है, एक सत्य है तो निश्चित तौर पर दूसरा असत्य होगा, और अगर दूसरा सत्य है तो पहले वाला असत्य होगा। अतः मिश्र कथन सत्य है। यहां विशेष तौर पर देखने की बात है कि यदि P सत्य है तो Q असत्य होगा। आइए उदाहरण और देखते हैं। संख्या 125 संख्या 7 या संख्या 8 का गुणज है। अब 125 इसमें दो घटक कथन हो गए, 125 7 का गुणज है, 125 8 का गुणज है। लेकिन अगर ध्यान से देखें तो ये दोनों ही कथन असत्य हैं, दोनों ही कथन असत्य हैं, क्योंकि 125 7 में भी नहीं आता गुणज में और ना 8 के में आता है, तो P और Q दोनों असत्य हो गए। जब दोनों असत्य हैं तब ये मिश्र कथन असत्य होगा। और देखते हैं, विद्यालय बंद है यदि आज अवकाश का दिन है या रविवार है। और इसको भी देखते हैं, विद्यालय बंद है यदि आज अवकाश का दिन है, विद्यालय बंद है यदि आज रविवार है। निश्चित तौर पर विद्यालय बंद होगा ही, या तो अवकाश का दिन हो या रविवार का हो, अर्थात यहां दोनों कथन सत्य हैं। जब दोनों सत्य हैं तो मिश्र कथन सत्य हो गया। तो क्या ध्यान में आया, दोनों कथन असत्य हैं तो मिश्र कथन असत्य होगा ही, दोनों कथन सत्य हैं तो मिश्र कथन सत्य होगा ही। तो यहां हमने देखा कि अगर दोनों असत्य थे तो मिश्र कथन असत्य हो गया, दोनों सत्य हैं तो मिश्र कथन सत्य हो गया। वहीं अपवर्जित में हमें क्या याद देखना है, एक सत्य है तो वह पूरा सत्य होगा, एक असत्य है तब भी वो सत्य होगा, लेकिन अपवर्जित में अगर एक भी असत्य हुआ तो वह वाक्य असत्य हो जाएगा। तो आप देखते हैं हमने आज क्या-क्या पढ़ा है। आइए, मिश्र कथन किसे कहते हैं हमने जाना, दो या दो से ज्यादा कथनों को मिला करके हम जो कथन बनाते हैं उसे मिश्र कथन कहते हैं, और उस मिश्र कथन को और से या या से जोड़ा जाता है जिसे संयोजक कहते हैं। गणित एक मिश्र कथन वह कथन है जो दो या दो से अधिक कथनों द्वारा बना हो, और ऐसे में प्रत्येक कथन को घटक कथन कहते हैं। मिश्र कथन में प्रयुक्त और या प्रकार के कुछ संयोजक शब्दों का प्रयोग हम अक्सर करते हैं, इन्हें हम संयोजक कहते हैं, अर्थात दो घटक कथनों को जोड़ने वाला। अगर और का प्रयोग करके हमने किया है तो वह सत्य होगा यदि उसके सभी घटक कथन सत्य हैं। यदि और शब्द है तो निश्चित तौर पर अगर दोनों ही घटक कथन सत्य हैं तभी सत्य होगा। संयोजक और के प्रयोग द्वारा मिश्र कथन असत्य होगा यदि उसका एक भी घटक कथन असत्य है तो वह असत्य हो जाएगा। अंतर्विष्ट या प्रयुक्त मिश्र कथन सत्य होगा यदि उसका कोई एक घटक कथन भी सत्य है, और अंतर्विष्ट या प्रयुक्त मिश्र कथन असत्य होगा कब? जब उसके दोनों ही घटक कथन असत्य हों। तो हमें ध्यान में आया होगा कि जो गणितीय कथन है, जो घटक कथन है, उनको मिला करके जो हमने मिश्र कथन बनाया, वो पूरा मिश्र कथन कब सत्य होगा और कब असत्य होगा। आप इनका अभ्यास करें। धन्यवाद।